आ रही है महाराष्ट्र की राजनीति से और बड़ी खबर यह है कि शिवसेना नेता संजय राउत के खिलाफ प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने बड़ी कार्रवाई की है। एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने पात्रा चाल पात्रा चौल भूमि घोटाला मामले में संजय राउत की करोड़ों की संपत्ति को अटैच कर लिया है। वहीं ईडी ने पीएमएलए जांच में राउत से जुड़े अलीबाग के आठ प्लॉट और मुंबई के फ्लैट कुर्क किए हैं। बताया जा रहा है कि यह घोटाला करीब एक करोड़ रुपए का है। इस पूरी खबर को और अच्छे से समझते हैं हमारे साथ हमारे सहयोगी चैनल जी चौबीस तास एडिटर नीलेश खरे जी से बात करें, लेकिन उससे पहले ये सुनिए।
तो मैंने इस बारे में राज्यसभा चेयरमैन को पहले ही इंटीमेट किया था कि महाराष्ट्र की सरकार जो है वो गिराने के लिए मेरे पे दबाव आ रहा है, नहीं तो आपको केंद्रीय जांच एजेंसी का सामना करना पड़ेगा। ये इसी घर में आकर लोग बोल कर गए हैं। उसके बाद एक्शन शुरू हो गई है। हम डरने वाले वाले से नहीं है। चाहे हमारा जो आप बोलते हैं प्रॉपर्टी वो जब्त करो, या चाहे हमें गोली मारो, या चाहे हमें जेल भेज दीजिए। संजय राउत बाला साहब ठाकरे का चेला है, शिवसैनिक है, वो लड़ता रहेगा और आपकी पोल खोलता रहेगा।
और जी चौबीस तास के एडिटर नीलेश खरे जी हमारे साथ हैं। नीलेश जी, सबसे पहले आपसे समझना चाहेंगे, एक करोड़ रुपए का ये पूरा घोटाला है, ये जो पूरा मामला है जिसके तहत ईडी ने कार्रवाई की है संजय राउत पर, कितना गंभीर मामला है ये?
जी, मुख्य तौर पर पत्रा चौल जो घोटाला है उसमें रीडेवलपमेंट के इश्यूज को लेकर कई सारे अधिकार आ, सरकार के पास थे, बीएमसी के पास थे और हर राजनीतिक दल जो है इस पत्रावाला चौल घोटाले से जुड़ा हुआ है। इसमें ये आरोप लगे थे कि संजय राउत ने यहाँ पर रीडेवलपमेंट और यहाँ की जो जमीन है उसको लेकर जो आनन फानन हो रहा था, जिस प्रकार के घोटाले हो रहे थे, उसको दबाए रखने के लिए खासा किकबैक लिया, खासा पैसा लिया और वो पैसा इस्तेमाल हुआ अलीबाग में जमीन लेने के लिए और मुंबई में दादर इलाके में फ्लैट लेने के लिए। और इसीलिए दादर का एक फ्लैट और अलीबाग की जो जमीन है उसे जब्त किया गया है ईडी द्वारा। खासतौर पर जो बीच में रेड्स हुई थी, रेड्स में जो कागजात मिले थे उसके आधार पर यह बताया गया है कि यह कार्रवाई हुई है, जिसमें दादर का जो फ्लैट है वहां पर संजय राउत खुद रहते हैं, रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी है और उसे भी यहां पर जब्त कर लिया गया है। मुख्य तौर पर यही है, किकबैक्स है, किकबैक्स लगभग 10 से 15 करोड़ के आसपास के बताए जा रहे हैं और उसी से ये प्रॉपर्टी जो है वो खरीदी गई थी।
जी, अब नीलेश जी, साफ तौर पर ये एक बड़ी कार्रवाई है ईडी ने जो की है, एक बड़ा मामला है। राजनीतिक गलियारे के परिप्रेक्ष्य में अगर इसको समझें तो ये जो पूरा मामला संजय राउत पर बनता है वो क्या वाकई बहुत ज्यादा बदलाव लेकर आएगा, बहुत ज्यादा भूकंप लेकर आएगा राजनीतिक गलियारों में?
जी, साफ तौर पर राजनीतिक गलियारे पहले ही कई सारे भूकंप महाराष्ट्र में देख चुकी है और आज का भूकंप जो है वो रिश्टर स्केल पर हम ये कह सकते हैं कि छह दशमलव से ऊपर का था, इसलिए बड़ा हंगामा और बड़ा शिवसेना को एक झटका जो है वो महसूस हुआ है आज के ईडी के कार्रवाई के बाद। इससे पहले ईडी की कई कार्रवाइयां हुई, उद्धव ठाकरे के नजदीकी रिश्तेदारों पर भी कार्रवाई होती नजर आई। आज संजय राउत जो कि सांसद भी है, शिवसेना के बड़े नेता है, उन पर कार्रवाई हुई है, उनकी प्रॉपर्टी जो है जो जब्त की गई है। शिवसेना और बीजेपी के रिश्ते खटास में लंबे समय से चलते आ रहे हैं, पर जिस प्रकार की कार्रवाइयां हो रही है इससे यह साफ हो गया है कि अब शिवसेना और बीजेपी कभी एक दूसरे के साथ नहीं आ सकते। बीजेपी साफ तौर पर दिल्ली में सरकार में है, देश के कई बड़े राज्यों में अब बीजेपी ने अपना, अपनी सत्ता जो है वो स्थापित कर ली है, पर महाराष्ट्र जहां पर मुंबई है, मुंबई देश की आर्थिक राजधानी है, राजनीतिक राजधानी पर तो बीजेपी का अधिकार है, पर आर्थिक राजधानी पर अब तक बीजेपी अपना अधिकार स्थापित नहीं कर पाई है। और बीजेपी साफ तौर पर चाहती है कि किसी भी हालत में महाराष्ट्र में बीजेपी की सत्ता हो, तो दबाव की राजनीति जरूर है और इस बहाने हम ये कह सकते हैं कि सारे भ्रष्टाचार सभी राजनीतिक दलों के जो है वो सामने आते नजर आ रहे हैं।
नीलेश जी, एक छोटा सा सवाल, जब भी इस तरीके की कार्रवाई होती है आ, वो भी बड़े चेहरों पर इस्तीफे की तलवार जरूर लटकती है, यहां पर भी कुछ ऐसा ही आ, होने की उम्मीद है?
जी, किसी भी प्रकार के इस्तीफे नहीं होंगे। ब-, ब-, महाराष्ट्र की जो सरकार है इसने अपने मंत्रियों को गिरफ्तारी होने के बावजूद भी पद से नहीं हटाया है। अ, संजय राउत तो केवल सांसद है, तो किसी भी प्रकार के, अ, इस्तीफे की संभावना यहां पर नजर नहीं आती है।
बहुत धन्यवाद नीलेश जी आपका, करेंगे इस पूरे मामले पर हम तक ये डिटेल में जानकारी पहुंचाने के लिए।